स्वर्गवासी श्रीमती अलका हेमंत पाटिल इनके स्मृति प्रीत्यर्थ। अंध अपंगों को नई नई ऊंचाइयां प्राप्त करने के लिए प्रेरित करने वाली लेखमाला। Client service department, National Association for the Blind, India के ग्रामीण अपंग सशक्तिकरण कार्य के लिए समर्पित। आत्मसमर्पित सेवाभावी Ganesh Tayade. महाराष्ट्र के अकोला जिले के बालापुर तहसील के एक छोटे से मोरगांव नामक देहात में एक अल्प भूधारक किसान श्री पुंडलीक तायडे के परिवार में गणेश का जन्म हुआ। पहला बेटा होने से घर में खुशी का माहौल था। उस परिवार में उनके पश्चात दो और लड़के और एक लड़की का जन्म हुआ। परिवार के जीवन यापन को चलाने में ही माता पिता उलझे रहे। जब गणेश पढ़ाई योग्य उम्र का हुआ तो उनका नाम पासवाली शिव शंकर विद्यालय और नामक जिला परिषद की स्कूल में दाखिल करवा दिया गया। वहीं से उन्होंने शालांत परीक्षा भी उत्तीर्ण की। उस जमाने में देहाती स्तर पर शालांत परीक्षा उत्तीर्ण करना बड़ा माना जाता था और लोग समझते थे कि अब वह व्यक्ति अर्थार्जन करने के लिए अच्छी खासी योग्यता प्राप्त कर चुका है। उसी के अनुसार और अपने परिवार में ज्येष्ठ पुत्र होने के कारण भी गणेश अर्थार्जन करने के लिए नए नए तरीके खोजने लगा। ऐसे में एक दो जगह छोटा मोटा काम कर वह अपने मामाजी श्री आनंदराव वानखेड़े जी के पास पहुंच गया। तब वे ठाणे जिले के समाज कल्याण अधिकारी थे। उसी जिले के बदलापुर नामक गांव में श्रीमती स्नेहलता मांजरेकर नामक समाजसेविका दृष्टिबाधित बच्चों को सिखाने के लिए प्रगति अंध विद्यालय चला रही थी और उसे विकसित करने के भी प्रयासरत थी। वह अपने स्कूल में एक अच्छा सेवाभावी शिक्षक नियुक्त करना चाहती थी। तब सन 1990 में वानखेड़े जी की सिफारिश से उन्होंने गणेश को शिक्षक पद पर नियुक्त कर लिया। अपने स्कूल में बच्चों को गणित और शास्त्र विषय सिखाने की जिम्मेदारी उन्हें सौंपी गई। लेकिन इसके अलावा भी बच्चों के वसतिगृह स्कूल का व्यवस्थापन और बच्चों की परवरिश के साथ साथ सर्वांगीण विकास करने की भी जिम्मेदारी निभानी पड़ती थी। इसलिए उस शिक्षक का हर हुन्नरी होना और बहुउद्देशीय होना भी जरूरी था। अपने जीवन के यौवनावस्था की शुरुआत में ही यह जिम्मेदारी वाला दायित्व संभालने का मौका ही गणेश के सामने आ पड़ा था और उसने इस दायित्व के अनुकूल अपने आप को ढालकर अपने जीवन में यशस्वी होने का ध्येय निश्चित कर लिया। उनकी अभ्यासु वृत्ति, मेहनत तथा लगन के बलबूते पर उनके भावी यशस्वी जीवन की शुरुआत हो गई। वे बच्चों के साथ इतना घुल मिल गए कि वे उन्हें अपने दिल का और परिवार का हिस्सा मानने लगे।
उनके सुख दुख में वे हमेशा सम्मिलित होकर साथ निभाते गए और हर स्थिति में शिक्षा में अग्रसर होते रहने के लिए प्रेरित करते रहे। वे बच्चों को समझाते थे कि शिक्षा का माध्यम ही तुम सबके जीवन में विकास कर बदलाव लाने में समर्थ है। कभी कभी आदिवासी विभागों से अपने दृष्टिहीन बच्चों को स्कूल में लाने वाले माता पिता को भी वे जरूरी आर्थिक सहाय्य अपनी स्वयं की आमदनी से देकर बच्चों को स्कूल लाने के लिए प्रोत्साहित करते रहते थे। इन सब बच्चों के खान पान, लालन पालन, परिपोषण तथा आरोग्य के ऊपर भी वे हमेशा ध्यान रखकर अपना कर्तव्य निभाते रहे। जन्मता तथा बालपन से ही जो बच्चे दृष्टिबाधित होते हैं, उन्हें आम चीजों को समझने की वृत्ति विकसित करने हेतु वे उन्हें प्रात्यक्षिक अनुभूति, स्पर्शानुभव तथा पूर्णता जानकारी देने में अधिक रुचि दिखाते थे। जैसे कि पहाड़ क्या होता है, यह समझाने के लिए वे उन्हें पहाड़ पर ले जाते थे। पानी का प्रपात क्या होता है, यह जानने के लिए उन्हें प्रपात के नीचे खड़ा करते थे। नदी क्या होती है, यह जानने के लिए उन्हें नदी में ले जाते थे। तो कभी गांव में आने वाले हाथी या ऊंट वाले को पैसे देकर स्कूल के अहाते में लाकर बच्चों को स्पर्शानुभव करते। ऐसे ही कभी गांव में सांप को खिलाने वाले डोंबारी को देख उन्होंने उसे स्कूल में आमंत्रित किया और बच्चों को सांप को स्पर्शानुभव करने का मौका दिया। सन 2005 जब स्कूल की इमारत पानी में डूब गई थी, तब जल निस्सारण होने के बाद जब बच्चों ने अपने वसति गृह में प्रवेश किया तो वहां जमे हुए सांपों की पहचान उन्हें स्पर्श होने से ही हो गई और वे तुरंत बाहर आकर स्कूल प्रशासन को बताने लगे कि उनके कमरे में सांप मौजूद है। है कि नहीं यह प्रत्यक्षित शिक्षण का अच्छा उदाहरण। गणेश की इस प्रवृत्ति से प्रभावित होकर सन उन्नीस सौ तिरानवे से उन्नीस सौ चौरानवे में स्कूल ने उसे अंध विद्यार्थियों को विशेष शिक्षण देने वाले शिक्षक के प्रशिक्षण देने हेतु उन्हें पुणे अंध स्कूल कोरेगांव पार्क में आयोजित किए गए प्रशिक्षार्थी के रूप में प्रतिनिधि कर भेज दिया। वह प्रशिक्षण प्राप्त कर वे अपने शिक्षक के पद पर कानूनी तौर से योग्य हो गए। गणेश जी ने अंध विद्यार्थियों के लिए आवश्यक ब्रेल लिपि अपने विद्यार्थियों से ही सीखी थी। वे अपने विद्यार्थियों को हस्तकला सिखाने में भी रुचि रखते थे। उन्होंने संगीत भी थोड़ा बहुत समझना सीख लिया है। उन्होंने इन सब कार्यों के लिए स्वयं का आत्मसमर्पण कर ही दिया था, लेकिन अपने परिवार को भी इस कार्य में लगा दिया है। उनकी पत्नी श्रीमती संगीता विद्यार्थियों को हस्तकला सिखाने के साथ साथ पढ़ने और पढ़ाने लिए भी मदद करती रहती है।
वे अपने स्वयं के घर में अपने खर्चे से शालांत परीक्षा देने वाले सभी बच्चों को बुलाकर सेंड ऑफ पार्टी का आयोजन करते हैं। सन उन्नीस सौ चौरानवे में अपने परिवार द्वारा श्री गणेश जी का विवाह नागपुर में पढ़ी लिखी संगीता नामक युवती से तय कर संपन्न हुआ और संगीता बदलापुर आ गई। गणेश जी के लिए तो उनका विद्यालय ही एक परिवार था, इसलिए संगीता भी उस परिवार में घुल मिल गई। वह हमेशा अपने पति के साथ जुड़कर बच्चों के साथ अपने सुख दुख की घड़ियां बिताती रही। सन 2005 में एक बहुत बड़े जल प्रलय में स्कूल और वसति गृह पानी में डूब गया था। तब संगीता और गणेश ने उन सभी 35 अंध बच्चों को अपने घर में रखकर उन्हें संभाला। उस समय संगीता की तबीयत गर्भाशय में ट्यूमर होने से बहुत ही ज्यादा अस्वस्थ थी। फिर भी वह पेन किलर दवा लेकर बच्चों का काम करती रही। इससे देखकर प्रभावित हुए डॉक्टर भी अचंभित रह गए। जल निस्सारण होने पर बच्चे अपने घर चले गए और संगीता का ट्यूमर फट गया और उस पर इमरजेंसी में शस्त्रक्रिया करनी पड़ी। इस प्रसंग की याद हमेशा के लिए दिल पर उकेरी गई। ऐसी सेवावृत्ति को दिल के तहत से प्रणाम। आगे चलकर श्री गणेश जी के परिवार में अक्षय नामक पुत्र ने जन्म लिया। माता पिता के संस्कारों से प्रेरित अक्षय ने पदवी प्राप्त कर खुद का व्यवसाय शुरू किया। उस व्यवसाय में स्थापित हुए अक्षय ने इसी वर्ष विवाह किया। श्री गणेश जी सन 2008 में प्रगति अंध विद्यालय के मुख्याध्यापक के पद पर आसीन हो गए और अपनी जिम्मेदारियां हमेशा की तरह निभा रहे हैं। उनको अपने जीवन में दो बार आदर्श शिक्षक पुरस्कार देकर गौरवान्वित किया गया है। पहली बार न्याब महाराष्ट्र राज्य शाखा द्वारा और दूसरी बार समाज कल्याण कार्यालय ठाणे जिला द्वारा। लोग गणेश जी को अच्छे काउंसलर के रूप में मानते हैं और समय समय पर उनकी राय लेने में कभी नहीं हिचकिचाते। उनसे संपर्क स्थापित किया गया हर व्यक्ति उन्हें अपना दोस्त ही समझता है। वे अधिकारी होकर भी लोगों पर या स्कूल के कर्मचारियों पर अपना अधिकार नहीं चलाते हैं। अपनापन जताकर अपना कर्तव्य निभाने के लिए प्रेरित करते रहने वाले व्यक्तित्व को हमें कहना ही पड़ेगा आत्मसमर्पित सेवाभावी। हेमंत ज पाटिल, मानद सचिव, National Association for the Blind, India.